हेलो फ्रेंट्स सो आज मैं काफी अल्मोस्ट तीन हफते बाद मैं वीडियो ला रहा हुई है और जो लास्ट मैंने वीडियो लाया था वह एक शॉट्स था जो कि मैंने करीबन 17-18 दिन पहले मैंने पोस्ट किया था आप लोग सोच रहा हो कि काफी टाइम से मैंने अपडेट नहीं किया कुछ नहीं किया आचली कुछ रीजन है वह मैं आप लोग को बताऊंगा आज वीडियो में अभी फिश रूम का आप अपडेट देता हूं कि क्या हुआ है आ गये हम टेरिस में लाइट शुरू करते है रूम का आई होब वो लोग सो रहे होंगे सौरी उनको डि यह सारी फिश सो गई है एंसी हाओ दे स्लीप अनकॉंशेस हो जाते हैं टूटली सब नीचे की नीचे सो रहे हैं तो अभी अपने पास टॉक में फिला ले जो में टांक है जैसे लास्ट आपने शॉट्स में देखा था कि इसमें रहू कतला मिर्गल मतला आएम सी एंडियन मेजर काप्स उसकी फैमिली है पूरी यह लिटरली बहुत-बहुत जबर्दस दिखता है मतला नोड आउट यह फ स्विम करते एक साथ यह बहुत-बहुत सुंदर दिखता है यह स्कूलिंग फिश है पूरे एक साथ स्विम कर रहे तो इवन आप देख रहे होंगे यहां नीचे एक्चुली ग्लास भी हेजी है साथ-साथ मैंने अभी फिलाल फिल्टर में अभी अभी भी मैंने स्पंच आ हुआ है और बहुत अच्छी तरीके से फीडिंग ले रहे हैं इसमां हाला कि मैंने इसमां भी फीडिंग मैंने चेंज किया है लास्टाइम जैसे आप लोगों को मैंने बताया था कि मेरे पास मतला यह दो भी फिलाल फीड कर रहा हूँ इसमां एक्चुली यह आनी का पाकिंग है और वन केजी के पाकिंग में मेरे पास अल्मोस्स सेवें फिफ्टी तो एट हरेड़ ग्राम मेरे पास रखा हुआ था तो वही मैं इनलों को फीड कर रहा था तो आप लोग ने जैसे अभी थोड़ा देखा होगा क्लिप में कि मैं अभी न्यू फीड मैंने इन आफने पाल तो उसको 549 गजीब का पेकिंग और वह रखोलं की कर आफ कंपनें ये गे और तो इसमें कैसा सेंगे फूड़ और इस तो स्मयल या फिर इसमें यह लह बहुत बहुत स्ट्रॉंग है और यह कुछ इस तरीके का फीड है हूँ और इसको 2 mm साइज बोला जाता है commercially अब 2 mm इसको किस तरीके से गिनता आएगेस इसका diameter जो रहता होगा इसका एक stick का वो गिनते होगे और जिसे यह एक छोटा सा पीस है यह भेरपास में इसका यह 2 mm साइज होगा यह stick का और बहुत जल्दी dilute हो जाता है बहुत easily मतलब खा लेते हैं बहुत अच्छी तरीके से खा रहे हैं यह लोग और काफी अच्छा है बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो रहे हैं यह लोग ब कर अबने पास में इस में सिर्फ और अभी एक यह फीमेल फ्लार Brave और यह लीवा काटफिश का पैर है यह पाहिएं और अफसाइड डाउन उसके लाउन पैर यह अपको बैक साइभ और आपक साइट में दिख रहाँ का पार हैसलिए अभी ब्लाक ब्लाक में कुछ ज्यादा दिख नहीं रहा है और नीचे के इसमें भी हाँ पे यह आसकर रखा और एक फीमेल फ्लॉरन रखी है पार्डिशन में यह पूरे रखे हुए है और अभी आज के डेट में इसमें इवन अभी हीटर इसमें चालू है टेंपरेचर क्योंकि ब हुमिडिटी रूम के ही गर्मी से काफी अच्छा टेंपरेचर बन रहा है पता नहीं इसका क्यों नहीं आ रहा था इसको हीट करना पड़ा मुझे प्रॉपोर्स का टेंपरेचर नहीं आ पा रहा था जो मुझे डिजाइड था अच्छुली मुझे इतना टाइम इसलिए लग गया क्योंकि अच्छुली मेरे रीसेंटली मेरे पेरेंट्स फिर से कोविट पॉजिटीव होते हैं और उनके साथी साथ थोड़ा सा एफेक्ट मुझे भी आया था उस चीज़का बट हाला कि मैंने टेस्ट करा तो मैं नेग अच्छुली मेरे पेरेंट्स पॉजिटीव थे तो उनके ही चक्कर में मतलब पेरेंट्स के साथ ही में था और मेंली मैंने इनको ही मेंटें किया जितना था जो था रेगुलर इसमें था इसलिए मुझे वीडियो लाने में लेट हो रहा है कि अभी आपकमिंग वीडियो का ना था मुझे की फिशिस का डेथ क्यों हुआ है तो इवेंच्वली जब मुझे पता चला कि उनकी डेथ जो है वो पैरिसिटिक इंफेक्शन के कारण हुआ है और उस वक्त आक्चुली जो बहुत जो मौसम का टेंपरेचर था नापपूर में उस वक्त 7.4 7.37 डिग्रीज का अश्रा करन जैसे वाटर का टेंपरेचर नहीं रहा था जिस कारण जो पैरेसिटिक इंफेक्शन है वो बूस्ट होगा थंडे पानी के कारण एवेंच्वली वो इतने स्पीड में बूस्ट हुआ कि उसको मेडिकली उसको मैं कुछ नहीं कर पाया मतलब लगबग एक या द तो दिन में मतलब वो इतने स्पीड में बढ़ गया था उसको में ट्रीट ही नहीं कर पाया बिल्कुल भी तो उसके बाद ही मैंने फिर कुछ चीज सोचा कि मैं अभी फिलहाल स्टॉक नहीं लाओंगा जो कि मैंने लास्ट अपने वीडियो में कहा था कि अपना जैसे ही सीज दिन खतम होता है उसके बाद ही मैं अपना न्यू स्टॉक लाओंगा तो आए होप आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हुए लोगों को एक रनिंग अपडेट दिया है तो चलिए आज का एपिसोड यहां खतम करते हैं सो थाइंक्यू अबरिमान जैहिं करते हैं करते हैं